नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अमन शाह और आप देख रहे हैं KKD NEWS। और अब नजर आते हैं इस वक्त की कुछ बड़ी खबरों की तरफ। बसपा सुप्रीमो मायावती ने UP चुनाव में हार पर बड़ा एक्शन लिया है। उन्होंने आज पार्टी की सभी इकाइयों को भंग कर दिया है। मायावती ने हार के कारणों पर समीक्षा के लिए बैठक बुलाई है, जिसमें पार्टी पदाधिकारियों के साथ हुए हारे हुए 402 प्रत्याशी भी बुलाए गए हैं। UP विधानसभा चुनाव 2022 में बसपा प्रदेश की 403 विधानसभा सीटों में से सिर्फ एक सीट पर ही जीत दर्ज कर सकी है। इस शर्मनाक प्रदर्शन के बाद राजनीतिक पंडितों का कहना है कि बसपा लगभग खत्म हो चुकी है। उसके वोट बैंकों का एक बड़ा हिस्सा भी भाजपा और अन्य पार्टियों में शिफ्ट हो चुका है। 2007 के प्रदेश में पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने के बाद 2022 में पार्टी के सिर्फ एक सीट पर ही सीमित हो जाने से सभी हैरान हैं। इस बैठक में लोकसभा चुनाव 2024 के लिए भी रणनीति तय की जाएगी। विधानसभा चुनाव में जीत के बाद भाजपा नेता व पूर्व मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत दोबारा सीएम की कुर्सी पर काबिज होने जा रहे हैं। वो सोमवार को मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। सुबह 11 बजे डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम में होने वाले इस शपथ ग्रहण समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अलावा रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह व अन्य वरिष्ठ भाजपा नेता भी मौजूद रहेंगे। बता दें कि 3 बार से विधायक प्रमोद सावंत ने नेतृत्व में भाजपा यहां पर 20 सीटें जीतकर दोबारा सत्ता में आई है। ऐसा माना जा रहा है कि शपथ ग्रहण समारोह में 10,000 से ज्यादा लोगों के शामिल होने की संभावना है। ये दूसरी बार होगा कि जब गोवा के मुख्यमंत्री राजभवन परिसर के बाहर शपथ लेंगे। भाजपा की ओर से अब तक इस बात का खुलासा नहीं किया गया है कि शपथ ग्रहण समारोह में कितने कैबिनेट मंत्री शपथ लेंगे। सावंत ने भी इस पर चुप्पी साध रखी है। राजौरी में एक मस्जिद में जुमे की नमाज के बाद मौलवी के भड़काऊ भाषण का वीडियो अब सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रहा है। मौलवी के भाषण को लेकर कुछ लोगों ने आपत्ति जताई है। बता दें कि मौलवी द कश्मीर फाइल्स फिल्म को दो धर्मों में तनाव बढ़ाने वाली फिल्म बताते हुए नजर आ रहे हैं। इसी भाषण में मौलवी कुछ भड़काऊ बातें भी बोल रहे हैं। द कश्मीरी फाइल्स फिल्म के निर्देशक विवेक अग्निहोत्री ने भी इसे अपने Twitter हैंडल पर शेयर किया है। मौलवी का कहना है कि इस फिल्म में मुसलमानों के खिलाफ साजिश की गई है, वो इसकी निंदा करते हैं और इस फिल्म पर रोक लगाई जानी चाहिए, ऐसा दावा करते हैं। इस वीडियो में मौलवी कह रहे हैं कि ये फिल्म बंद होनी चाहिए, हम अमन पसंद लोग हैं।
आज का दिन पाकिस्तान की सियासत के लिए बहुत बड़ा दिन है। हालांकि अपनी कुर्सी बचाने के लिए इमरान खान हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उन्हें भी ये लगने लगा है कि ये मुमकिन नहीं है। पाकिस्तान की असेंबली में 28 मार्च को अविश्वास प्रस्ताव आ सकता है। उससे पहले इमरान खान आज इस्लामाबाद में एक बड़ी रैली करने वाले हैं, क्योंकि पहली बार पाकिस्तान में कहकर सत्ता परिवर्तन किया जा रहा है। ये भी बात सामने आ रही है कि रैली के दौरान इमरान खान इस्तीफा दे सकते हैं। बता दें कि इस्लामाबाद पहुंचने वाली सड़कों पर विरोधी दलों के लोग भी जमा होने लगे हैं। इमरान खान की पार्टी का दावा है कि इस्लामाबाद की रैली में 10 लाख लोग आएंगे। विपक्षियों को ताकत दिखाना तहरीक इंसाफ का मकसद है। रैली रोकने के लिए विपक्षी दलों ने मोर्चा खोल लिया है। इस्लामाबाद की ओर जाने वाले रास्ते बंद करने की कोशिश की जा रही है। मरियम नवाज ने कहा है कि हम जब इस्लामाबाद पहुंचेंगे तब इमरान भाग चुके होंगे। दिल्ली से सटे गुरुग्राम के ओल्ड डीएफएल इलाके में स्थित एक होटल से वीजा अधिक अवधि समाप्त होने के बावजूद भारत में रहने के आरोप में 28 वर्षीय एक चीनी नागरिक को गिरफ्तार किया गया है। गुरुग्राम पुलिस ने शनिवार को ये बताया कि चीनी नागरिक के खिलाफ गुरुग्राम सेक्टर 14 पुलिस थाने में एफआईआर दर्ज की गई थी। आरोपी को शनिवार को शहर की एक अदालत में पेश किया गया, जहां से उसे न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। पुलिस के मुताबिक चीन का नागरिक वांग यामिन पिछले साल जुलाई में भारत आया था और उसकी वीजा अवधि 10 अगस्त 2021 को ही समाप्त हो गई थी। उन्होंने बताया कि वांग ने वीजा अवधि बढ़ाने के लिए आवेदन नहीं किया और गत सात महीनों से भारत में अवैध तरीके से रह रहा था। उसे सेक्टर 14 के होटल में विदेशी अधिनियम के तहत गिरफ्तार कर लिया गया है। यह खुलासा हुआ है कि आरोपी सर्विस इंजीनियर है और एक चीनी कंपनी में सुपरवाइजर के तौर पर काम करता है। इन खबरों पर फिलहाल बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहिए KKD NEWS.